जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है भजन संहिता की पुस्तक, उसका एक सौ उनतालीसवां अध्याय और उसका तेईसवां वचन। वचन कहता है, हे परमेश्वर, मुझे जांच कर मेरे हृदय को जान ले, मुझे परख और मेरी चिंताओं को जान ले। धन्यवाद पिता परमेश्वर। ये वचन उस दर्द की व्यथा को बताता है जो हम सब में पाई जाती है। दोस्तों, हम कभी-कभी अपना हर दुख, अपनी हर चिंता हर एक से नहीं बांट सकते हैं। कई चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम ना अपनी पत्नियों से बांट सकते हैं, ना अपने माँ से, ना अपने पिता से, ना अपने दोस्तों से, ना अपने पतियों से। कोई चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमारे मन में रह जाती हैं, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, कुछ चिंताएं ऐसी होती हैं जो हमारे मन में रहकर हमें खाए जाती हैं और हमें उसका, हमें उसका उत्तर नहीं मिलता है। लेकिन यहाँ पर भजनकार कहता है कि तू तो महान है पिता परमेश्वर। भजन संहिता एक सौ उनतालीस का दूसरा पद कहता है कि तू मेरा उठना बैठना दोनों जानता है, तू मेरे विचारों को दूर ही से समझ लेता है। पिता तू ऐसा है कि मेरे विचारों को जो मेरे मन में है, जो मेरे मन में आने वाले हैं, उन विचारों को तू दूर से ही समझ लेता है। तू इतना अच्छा पिता है, तू इतना सर्वशक्तिमान है, तू इतनी बारीकी से हमें जानता और हमें प्यार करता है। इसलिए दोस्तों, ये, ये प्रार्थना हमें बताती है कि वो कहता है कि तू मेरे, मेरे दिल को, मेरे हृदय को जांच ले और मुझे परख कि कहीं मैं, कहीं मैं कोई भी निर्णय लेने में गलती तो नहीं कर रहा हूँ, कहीं मैं तेरी सेविकाई करने में गलती तो नहीं कर रहा हूँ। मुझे जांच और मेरी चिंताओं को जान। जिन चिंताओं को मैं नहीं जानता हूँ, जो चिंताएं मुझ में बसी हैं, जो चिंताएं मुझे चोट पहुंचाती हैं, जो चिंताएं मुझे आगे बढ़ने नहीं देती हैं, जो चिंताएं मुझे आत्मविश्वास मेरा खो देती हैं, मेरा विश्वास मुझसे छीन लेती हैं, उन चिंताओं को जान और उन चिंताओं को मुझसे दूर कर दे परमेश्वर, ताकि चिंता रहित होकर मैं सिर्फ सुख और शांति के साथ तेरी ओर बढ़ता जाऊं और तेरी सेवा करता जाऊं। तेरी सेवा में ही सुख है, क्योंकि शांति का दूत तू है, शांति का राजकुमार तू है। तू हमें सुख देने के लिए धरती पर आया है। इसलिए यहाँ पर भजनकार कहता है कि मुझे, मुझे चिंताओं से मुक्त कर, उन चिंताओं से मुक्त कर जिसे मैं किसके सामने बयां नहीं कर सकता। मैं नहीं सोचता हूँ कि कोई इस धरती पर ऐसा है जिस पर मैं विश्वास करूँ और अपनी इन चिंताओं को बताऊँ, अपने दिल की बेबसी को बताऊँ। कोई ऐसा नहीं है। इसलिए पिता परमेश्वर, मैं तेरे सामने नतमस्तक करता हूँ। इसलिए मत्ती छः का छः कहता है कि जब भी तू प्रार्थना करे तो अकेले में आ और अपने पिता के साथ दरवाजे बंद करके अकेले में बात कर। दोस्तों, हम अकेले में जाएं, अपने पिता से कहें जो भी हमारे मन में है, और मैं विश्वास करता हूं परमेश्वर हमारी हर चिंता को दूर करेगा।
अकेले में उस पिता के साथ संगति करके उसकी शक्ति हम लें और अपनी चिंताओं को उसको दे दें। यही नियम है, यही वो चाहता है कि हम पूरी तरीके से रिक्त हो जाएं, पूरी तरीके से हम आज़ाद हो जाएं हर चिंता, हर बंधन से, ताकि पूरी ईमानदारी के साथ, पूरी स्वतंत्रता के साथ हम पिता की आराधना कर सकें। कोई भी बाधा, कोई भी चिंता उस आराधना के सामने ना आए, उस आराधना में ना आए जो हम पिता के लिए कर रहे हैं। पिता परमेश्वर, धन्यवाद देता हूँ, हमारी प्रार्थनाओं को सुन परमेश्वर, और हमारी हर चिंता को तू अपना ले, हमारी हर चिंता को तू हम में से निकाल ले। उन चिंताओं को निकाल जो हम किसी से कह नहीं सकते हैं। तू जानता है, तू हमारे उन विचारों को जानता है जो दूर से ही उन विचारों को तू समझ लेता है। आज की सुबह हम तेरे चरणों में समर्पित करते हैं अपने हर भाई बहन को। परमेश्वर, इनकी चिंताओं को हर और आशीष दे, तेरी शांति दे, तेरा सुख दे, तेरा सामर्थ्य दे। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य नाम से मांगता हूँ, धन्यवाद देता हूँ। आमीन, आमीन।